एक ऐसी मूवी जिसे देखने के बाद हर किसी के दिल और दिमाग में शाहरुख खान सरसों के खेत में अपनी बाहें फैलाए हुए दिखाई देते हैं। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं 1995 में बनी ब्लॉकबस्टर मूवी dilwale dulhaniya le jayenge की। और आज के इस वीडियो में हम इसी मूवी का कुछ बिहाइंड the scene और फैक्ट जानेंगे और दोस्तों साथ ही जानेंगे इस मूवी की शूटिंग कैसे और कहां कहां की गई थी। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस मूवी में जब अमरीश पुरी काजोल से कहते हैं कि जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी, जिसके बाद काजोल शाहरुख खान के तरफ दौड़ने लगती है और शाहरुख खान अपने हाथ को ट्रेन से बाहर निकाल लेते हैं। और इस सीन की शूटिंग मुंबई के आपदा स्टेशन पर की गई थी, जो कि मुंबई के पनवेल में स्थित है। और इस सीन को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। और दोस्तों आप सभी को यह जान के हैरानी होगी, इस कुछ सेकंड के सीन को शूट करने के लिए लगभग 10 बार से भी ज्यादा रिटेक लिया गया था और इसके हर रिटेक सीन के लिए स्टेशन पर ट्रेन का वेट करना पड़ता था। दोस्तों अब हम बात करते हैं इस मूवी का सबसे इमोशनल और स्टाइलिश सीन का, जिसे कितनी बार देखने के बाद भी दिल नहीं भरता है, जहां पर शाहरुख खान एक सरसों के खेत में अपनी बाहें को फैलाए हुए नजर आते हैं। वैसे यह सीन इस मूवी का सॉन्ग तुझे देखा तो ये जाना सनम का है, जिसे हरियाणा के एक लोकल विलेज में शूट किया गया था। और आप यहां देख सकते हैं इसके शूटिंग के दौरान धुएं के गैस को छोड़ा जा रहा है ताकि यह सीन देखने में और भी ज्यादा खूबसूरत लग सके। वैसे दोस्तों इस सीन का शूट करना इतना भी आसान नहीं था जितना कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो, क्योंकि इसका शूटिंग करने के लिए फिल्म मेकर ने लैंड ओनर से परमिशन नहीं ली थी, जिसके कारण फिल्म मेकर को गाँव वाले के गुस्से का सामना करना पड़ा था। लेकिन फिर बाद में उनके फसल के नुकसान का मुआवजा देकर उन्हें मना लिया गया था और फिर इस सीन का शूटिंग किया गया था। दोस्तों इस मूवी का अगला बिहाइंड the scene की बात करते हैं, जहां पर काजोल और शाहरुख खान एक कमरे में बंद होकर इमोशनली बात कर रहे थे। वैसे दोस्तों इस सीन के शूटिंग के दौरान शाहरुख खान और काजोल को बार बार हंसी आ रही थी, जिसके कारण फिल्म मेकर को भी उन दोनों को बार बार समझाना पड़ता था। और इस सीन को भी बनाने में कई सारे रिटेक्स लिए गए थे। अब दोस्तों इस मूवी का अगला बिहाइंड the scene जानने से पहले इसका कुछ फैक्ट जान लेते हैं। दोस्तों इस मूवी की डायरेक्टिंग आदित्य चोपड़ा के द्वारा की गई थी और उस वक्त के समय में इस मूवी को बनाने में लगभग 4 लाख रुपए खर्च हुआ था। और इस मूवी की कंप्लीट शूटिंग इंडिया, लंदन और स्विट्जरलैंड में की गई थी, जिसे शूट करने में टोटल 1 साल का समय लग गया था। और दोस्तों आप सभी को यह जान के हैरानी होगी, इस मूवी का नाम 90s के दशक में आई सॉन्ग dilwale dulhaniya le jayenge से लिया गया था।
अब दोस्तों इस मूवी का अगला बिहाइंड the scene की बात करते हैं, जहां पर इस मूवी की सॉन्ग मेहंदी लगा के रखना की शूटिंग हुई थी, जिसके शूटिंग के दौरान काजोल को शर्माने का रोल करना था, लेकिन वो इस सीन को सही तरीके से नहीं कर पा रही थी, जिसके बाद इस मूवी का डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा ने उन्हें उनके सीन्स को समझाए थे। तो दोस्तों यह थी Dilwale Dulhaniya Le Jayenge movie का कुछ बिहाइंड the scene और कुछ फैक्ट। और अगर आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही और जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।